ये कहानी उस दौर की है जब पूरे भारत में दिल्ली सल्तनत यानी कि सल्तनत काल का अंतिम पतन होने वाला था। उस समय की ये कहानी होती है जिसमें कि हम लोग देखेंगे मुगल काल। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study number one में। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Study Number 1 के यूट्यूब चैनल में। तो आप सभी उम्मीद करता हूँ कि आप सभी ये वीडियो बहुत ही पसंद आएगा और इस वीडियो में कुछ खास होने वाला है जो कि आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं medieval history के पार्ट को अगले में कंटिन्यू करते हैं, जिसको हम मुगल काल या मुगल सम्राट को देखेंगे। और उम्मीद करूंगा कि आप सभी को बेहद पसंद आएगा। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी कर दीजिएगा सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, और हो सकेगा तो वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज हम चलते हैं आप आज के अपने टॉपिक की ओर, जो कि हम मध्यकालीन भारत के इतिहास के क्रम में अगला टॉपिक है मुगल काल। मुगल काल आप देख सकते हैं, मुगल काल या mughal vansh, mughal vansh को हम लोग आज देखेंगे, जो कि विस्तृत से चर्चा करेंगे। और बेसिकली mughal vansh में बाबर के विषय में हम लोग वर्णन करेंगे कि किस प्रकार से इसका शासनकाल रहता है और किस प्रकार से इन्होंने अपने जीवन में संघर्ष किए और कहाँ-कहाँ इन्होंने युद्ध किए, लड़ाइयाँ ली और इनके जीवन में जितनी भी इम्पोर्टेंट घटनाएं होती हैं उसको लेकर हम चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज, आज ये तैयार होकर आज का कुछ क्लास इम्पोर्टेंट होने वाला है। हालांकि सभी क्लास इम्पोर्टेंट ही होते हैं, बट आज कुछ खास होने वाला है। तो चलिए दोस्तों, आज चालू करते हैं। ये कहानी बेसिकली थोड़ा सा हम इस पर चल, चल देते हैं बेसिक के रूप में कि ये कहानी उस दौर की है जबकि पूरे दिल्ली या फिर कह सकते हैं पूरे भारत में दिल्ली सल्तनत, दिल्ली सल्तनत का कार्य चल रहा था, जिसे सल्तनत काल कहते हैं। पूरे भारत में फैला हुआ था और बेसिकली उत्तर भारत में फैला हुआ था। तो वो जब उसका पतन होने वाला था तब बाबर, बाबर के जीवन से हम लोग चर्चा करेंगे कि बाबर ने किस प्रकार से पूरे दिल्ली सल्तनत को हरा कर या फिर पूरे दिल्ली सल्तनत को पराजित करके अपना mughal vansh का सम्राट, सम्राट कैसे बने, mughal vansh की नींव कैसे रखी, उसी के विषय में आज हम चर्चा करेंगे। तो आप सभी एकदम तैयार हो जाइएगा। होपफुली उम्मीद करता हूँ कि आप सभी पेन कॉपी लेकर बैठ गए होंगे। यदि थोड़ा सा आ, वीडियो यदि लिख नहीं पाते हैं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, जिससे कि आप सभी को आसानी मिलेगी पढ़ने और लिखने में। तो चलिए दोस्तों, आज चालू करते हैं। आज के मुगल काल के संबंध में कुछ इस प्रकार से है।
देखिए क्या है मुगल काल। मुगल काल क्या है, mughal vansh. mughal vansh 1526 ईस्वी से लेकर 1707 ईस्वी के बीच में रहता है। हालांकि जब 1526 यानी कि पानीपत की प्रथम लड़ाई से ही मुगल काल का सत्ता स्थापित हो जाता है। और इसमें देखेंगे 1707 यानी कि जहांगीर की मृत्यु के बाद में आ, इनकी ये जो मुगल वंश है, ये मुगल वंश दो भागों में बांटा गया है, जो कि एक उत्तर मुगल काल है तो 1707 से लेकर के अट्ठारह सौ सत्तावन ईस्वी के बीच में जो काल रहता है इसे उत्तर मुगल काल के नाम से जाना जाता है। तो आप यहाँ पर देखिएगा, बस आप थोड़ा सा इनके परिचय में चल देते हैं। परिचय क्या है इनका? परिचय तुर्क के चगताई संख्या से शाखा से लिए आ, इनका संबंध है। यानी कि परिचय जो है मुगल वंश का परिचय तुर्क, यानी कि मुगल वंश जो है ये पूरे तुर्क ही हैं और तुर्क के चगताई शाखा से होते हैं। जिससे कि कोई शाखा होती है, कोई जात की होती है, शाखा की किस शाखा के हैं, तो उसी प्रकार से तुर्क के चगताई शाखा से इनका संबंध है। और देखिए यहाँ पर क्या है, मुगल काल कहते हैं, मुगल वंश कहते हैं कि मंगोल प्लस तुर्क, मंगोल प्लस तुर्क दोनों का मिश्रण ही मुगल काल, मुगल वंश को नामित करता है। यानी कि मुगल वंश में मंगोल और तुर्क दोनों का मिश्रण है। और मंगोल और ये जो मुगल वंश है, और इसका नाम यानी कि मुगल वंश का अर्थ क्या होता है, तो मुगल वंश का अर्थ होता है बहादुर, यानी कि मुगल वंश अपने आप को बहादुर घोषित करते हैं। और मुगल वंश अधिकांशतः अपने आप को तुर्क, तुर्क ही मानते हैं, बट तुर्क और मंगोल दोनों का मिश्रण ही क्या कहलाता है, तो इनका मुगल कहलाता है। और मुगल का अर्थ क्या होता है, बहादुर, यानी कि अपने आप को बहादुर स्थिति में रिप्रेजेंट करना। तो ही आपका है, इसको ध्यान से देखिएगा। अब क्या है, इनके संस्थापक के विषय में चलते हैं कि मुगल वंश की स्थापना किसने की। तो संस्थापक क्या है, बाबर। आप जानते होंगे मुगल वंश का संस्थापक कौन है, तो बाबर। बाबर क्यों है? बाबर चूंकि पूरे भारत में दिल्ली सल्तनत चल रहा था, दिल्ली दिल्ली सल्तनत के संबंध में कहा जाता है कि बाबर ने इब्राहिम लोदी को पानीपत की प्रथम लड़ाई में 1526 ईस्वी में हरा करके मुगल वंश की स्थापना रखी। तो इनके संस्थापक कौन हो जाते हैं, तो इनके संस्थापक बाबर ही हो जाते हैं। और बाबर ने जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर के नाम से इनका फुल नेम है, कहा जाता है फुल नेम। फुल नेम क्या है, जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर, यानी कि इनको शॉर्टकट में बाबर ही कहा जाने लगा, बट इनका पूरा नाम यदि पूछा जाए तो जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर इनका पूरा नाम है। अब देखिए दोस्तों आगे चलते हैं बाबर के माता पिता के संबंध में। तो इनके पिता का नाम है उमर शेख मिर्जा और माता का नाम है कुतुलुग निगार खान। माता क्या नाम है? कुतुलुग निगार खान इनके माता का नाम है। और ये पिता अपने आप को तैमूर वंशज के मानते हैं और माता मंगोल वंश के। तैमूर वंशज और मंगोल वंशज वंशज यानी कि दोनों वंशजों का मिश्रण ही क्या कहलाता है? मुगल वंश कहलाता है। अब इसको ध्यान से देखिएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बाबर के पिता का नाम उमर शेख मिर्जा है और माता का नाम कुतलुग निगार खान। कुतलुग निगार खान। पिता का फिर से बोलिए, पिता का क्या नाम है? पिता का नाम है शेख, आप यहाँ देख सकते हैं उमर शेख मिर्जा, उमर शेख मिर्जा। और माता का क्या नाम है? कुतलुग निगार खान, कुतलुग निगार खान। पिता अपने आप को मंगोल तैमूर मानते हैं और ये जो है आ, माता अपने आप को मंगोल, मंगोल है ना, मंगोल मानते हैं। पिता तैमूर वंशज के मानते हैं और माता मंगोल वंशज के मानते हैं। और तैमूर और मंगोल दोनों का मिश्रण क्या कहलाता है? तो दोनों का मिश्रण मुगल वंश कहलाता है। मुगल वंश अपने आप को रिप्रेजेंट करता है। तो बाबर, मंगोल और तैमूर दोनों का मिश्रण है, तो इससे आप लोग याद रखिएगा। दोस्तों आगे चलते हैं थोड़ा सा इनके जन्म के संबंध में। तो उनका जन्म चौदह फरवरी चौदह सौ तिरासी ईस्वी में फरगना के तुर्की क्षेत्र में होता है। तुर्क क्षेत्र जो होता है, तुर्क आप जानते होंगे, तुर्क प्रदेश होगा, तो तुर्क क्षेत्र के फरगना नाम, फरगना जिले में या फरगना छोटा सा प्रदेश है, उसी में हुआ था इनका जन्म। कब हुआ था? तो आप देख सकते हैं चौदह फरवरी चौदह सौ तिरासी। अब याद कीजिएगा चौदह फरवरी वैलेंटाइन डे का समय है। तो चौदह फरवरी चौदह सौ तिरासी ईस्वी के बीच में इनका जन्म होता है। और कहाँ पे होता है? तो इनका जन्म तुर्क के क्षेत्र में फरगना नामक क्षेत्र में होता है, तुर्क के फरगना नामक क्षेत्र में होता है। तो आप इसको याद रखिएगा। अब चलते हैं थोड़ा सा इनके पिता के कि चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में पिता की मृत्यु। देखिए थोड़ा सा यहाँ पर कहा जाता है कि इनके पिता की आ, जो रिश्तेदार होते थे इन, इनके पिता से नाराज़ थे और इनके रिश्तेदार ही इनकी हत्या कर देते हैं। और रिश्तेदार में कौन होते हैं? इनके साला ही आ, इनकी मर्डर कर देते हैं या हत्या कर देते हैं। तो उस समय जब इनके पिता की मृत्यु हो जाती है, कब इनकी, पहले इनकी जन्म देखिए चौदह सौ तिरासी ईस्वी में क्या हुआ, इनकी जन्म हुई। और चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में क्या होता है, इनके पिता की मृत्यु हो जाती है। जब पिता की मृत्यु हो जाती है तो इनको ही कम उम्र में मजबूरन राजगद्दी पर बैठना होता है। क्यों? क्योंकि फरगना का जो ये सम्राट हैं, फरगना का जो आप देख सकते हैं, फरगना का सम्राट हैं कौन, इनके पिता कौन, आ, इनके पिता उमर शेख मिर्जा फरगना का सम्राट हैं। लेकिन पिता की मृत्यु हो जाती है साला के द्वारा, तो उनको ही, इनको बाबर को ही फरगना का शासक बनना पड़ता है। तो आप देख सकते हैं कि फरगना का बाबर को मात्र बारह वर्ष की उम्र में फरगना का शासक बना, यानी कि आप देख सकते हैं कि बहुत छोटी सी उम्र में फरगना का इनको शासक बनना पड़ा। कौन, किसे? बाबर को। अब देखिए बाबर के चलते हैं प्रारंभिक संघर्ष, यानी कि इन्होंने कौन कौन से संघर्ष किए, किस किस संघर्ष में इन्होंने सफल हुए और किस किस संघर्ष में सफल नहीं हुए। तो आइए देखते हैं थोड़ा सा इसको मैप के जरिए से, यहाँ पर थोड़ा सा मिटा रहे हैं तो फिर समझने में थोड़ी सी आसानी हो जाती है। इसको याद कर लीजिएगा या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा देखिएगा क्या है कि ये हमारा ये भारत का क्षेत्र है। भारत के क्षेत्र में क्या है, ये तुर्क प्रदेश है और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे समरकंद, क्या है यहाँ पे समरकंद है। अब देखिए यहाँ पे क्या है, तुर्क, यानी कि यहाँ पर बाबर का राज है और ये क्या है हमारा भारत है। अब भारत में क्या है, यहाँ पर दिल्ली सत्ता चल रही है, यानी दिल्ली सल्तनत चल रहा है। यहाँ पे क्या है, दिल्ली सल्तनत चल रही है। अब देखिए बात आती है कि इन्होंने फर्स्ट जब युद्ध यानी कि प्रथम संघर्ष किया चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में, यानी कि चौरानवे ईस्वी में ही इन्होंने राजगद्दी पर बैठते हैं। किसके? पिता की मृत्यु हो जाने के बाद में। अब जब पिता की मृत्यु हो जाती है साला के ही द्वारा, यानी कि हितनाथ भी इनके क्या हुए, इनसे बिछड़ जाते हैं। और बिछड़ने के बाद में इन्होंने चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में बारह वर्ष की उम्र में इन्होंने सत्ता को संभाली और सत्ता को संभालते ही उसी वर्ष इन्होंने समरकंद को जीतने का प्रयास किया। समरकंद कहाँ पे है, यहाँ से इधर जाएंगे तो समरकंद है। अब इस पर समरकंद पर आक्रमण किया बारह वर्ष की उम्र में। आप सोच सकते हैं कि बारह वर्ष की उम्र में इन्होंने समरकंद पर आक्रमण किया। अब देखिए बारह वर्ष की उम्र में इन्होंने समरकंद पर आक्रमण किया, बट आक्रमण करने के पश्चात में सफल नहीं हुए, सफल नहीं हुए। अब क्यों नहीं सफल हुए? क्योंकि इनका जो मतलब कि इन्होंने कभी भी ऐसा युद्ध नहीं किया था और इसमें क्या हुए, असफल हुए। बट इन्होंने अपना संघर्ष छोड़ा नहीं। चौदह सौ संतानवे ईस्वी में पुनः समरकंद पर आक्रमण किया और जीत भी हासिल की, यानी कि इन्होंने फिर पुनः चौदह सौ चौदह सौ संतानवे ईस्वी पर फिर इन्होंने समरकंद पर आक्रमण करते हैं। तो समरकंद पर आक्रमण करते हैं, लेकिन इस वर्ष क्या कर, इस समय क्या करते हैं, जीत जाते हैं, जीत जाते हैं। पहला युद्ध इनका होता है चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में, बट इन्होंने जीत हासिल नहीं की। बट फिर इन्होंने क्या किया, अपना सेना में मजबूती बनाया और मजबूती बनाने के बाद में समरकंद पर फिर अपना अधिकार करने के लिए चौदह सौ संतानवे ईस्वी को फिर अधिकार करने के लिए आक्रमण किया और आक्रमण करने के पश्चात में इन्होंने जीत हासिल की। जीत क्या की, हासिल की। अब जीत हासिल करने के बाद में होता क्या है कि इन्होंने समरकंद पर ज़्यादा दिन तक का सत्ता स्थापित नहीं किया, नहीं कर पाया। कितने दिन तक? मात्र सौ दिन तक इन्होंने सत्ता स्थापित की, फिर उसके बाद में इनको वापस आना पड़ा। अब देखिए फिर इन्होंने पंद्रह सौ एक ईस्वी में यानी कि चार वर्ष बाद फिर उन्होंने समरकंद पर आक्रमण किया और जीत फिर भी हासिल की। फिर देखिए फिर इन्होंने पहला युद्ध चौरानवे में किया, चौरानवे, दूसरा युद्ध कब किया? संतानवे किया, तीसरा युद्ध एक में यानी कि पंद्रह सौ पंद्रह सौ एक ईस्वी में इन्होंने अपना तीसरा युद्ध को प्रारंभ किया। अब तीसरा युद्ध में क्या हुआ कि पुनः समरकंद पर आक्रमण करते हैं और आक्रमण करने के पश्चात में जीत भी हासिल करते हैं और जीत हासिल करने के बाद में आठ मंथ तक, आठ महीना, ओनली वन आठ महीना क्या किया इन्होंने, इस पर कब्जा किया, फिर इन्होंने वापस इनको आना पड़ा। अब देखिए फिर क्या होता है, पंद्रह सौ चार में काबुल और गजनी को जीता। काबुल गजनी इधर है। अब देखिए काबुल और गजनी पर इन्होंने क्या किया, पंद्रह सौ चार ईस्वी में आक्रमण किया। पंद्रह सौ चार ईस्वी में क्या किया इन्होंने, आक्रमण किया। अब यहाँ पर आक्रमण करते हैं, जब यहाँ पर आक्रमण करते हैं तो इनको क्या मिलती है, जीत मिलती है। क्या मिलती है यहाँ पर, यहाँ पर जीत मिलती है। तो एक प्रकार से इनको आइडियाज लग जाता है कि यानी कि हम समरकंद की ओर आक्रमण करने जाते हैं तो हमको क्या मिलती है, हार मिलती है, या फिर जीत भी मिलती है सौ दिन की या आठ महीने तक की जीत मिलती है। बट काबुल और गजनी की ओर आक्रमण करते हैं तो यहाँ पर हमको जीत मिल जाती है। और इस जीत की खुशी में इन्होंने एक उपाधि का ग्रहण किया और उस, उस उपाधि का नाम है पादशाह का। एक उपाधि ग्रहण किया जिनका नाम है पादशाह। तो इसको याद कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट की दृष्टि से है। अब देखिए थोड़ा सा आगे चलते हैं कि पंद्रह सौ ग्यारह ईस्वी में पुनः समरकंद पर जीत हासिल किया, परंतु बारह में उसे खो बैठा। यानी कि पंद्रह सौ ग्यारह में यहाँ पर आक्रमण करते हैं, कौन, समरकंद पर। समरकंद पर आक्रमण करते हैं, बट यहाँ पर ज़्यादा दिन तक सत्ता नहीं स्थापित कर पाते हैं, मात्र एक वर्ष यहाँ पर स्थापित करते हैं और पुनः बारह में इनको वापस आना पड़ा। तो इनके मन में एक विचार आया कि हम समरकंद पर आक्रमण कर रहे हैं लेकिन हमारा समरकंद पर आक्रमण सफल नहीं हो रहा है। तो देखिए अब इन्होंने अपना रूट चेंज करते हैं। अब देखिए क्या है, यहाँ पर देखिए क्या है, परंतु पंद्रह में खो बैठा ना, मध्य एशिया और समरकंद के बाद भारत पर बढ़ा। यानी कि मध्य एशिया जो होता है, मध्य एशिया और समरकंद के आक्रमण के बाद में इन्हों इनका विचार जो होता है भारत की ओर आता बैठा दिखाई देता है, यानी कि भारत की ओर इनका मन आता हुआ दिखाई देता है। अब देखिए अब आगे चलते हैं, बाबर का भारत पर आक्रमण, यानी कि बाबर ने भारत पर किस प्रकार से आक्रमण किए। यानी कि इधर समरकंद की साइड में तो इनको जीत नहीं हासिल मिली और एक बार काबुल और अफगान यहाँ पर गजनी पर आक्रमण किया तो इनको क्या हुई, जीत मिली। अब इनका मन भारत की ओर बढ़ने लगा, क्योंकि भारत के साइड में इनको क्या मिली, जीत पहले चक्कर में ही मिल गई। तो अब देखिए यहाँ पे क्या है, 1509 ईस्वी में सीमा क्षेत्र बाग बाजौर और भेरा को जीत लिया। बाजौर भेरा को क्या किया, 1509 ईस्वी में, 1509 ईस्वी में क्या किया, बाजौर और भेरा दोनों को इन्होंने जीत लिया। और जीतने के पश्चात में इन्होंने राज करना उचित नहीं समझा और वापस फिर इन्होंने चला आया। कब? 1509 ईस्वी में। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि 1509 ईस्वी में इन्होंने बाबर ने अपना सत्ता स्थापित किया और स्थापित करने बारह सौ नौ ईस्वी में भारत पर कहाँ पे बाजौर और भेरा दोनों पर आक्रमण करते हैं, बट इन्होंने यहाँ पर राज करना उचित नहीं समझा और पुनः वापस चले आते हैं। तो अब यहाँ से एक क्वेश्चन के रूप में बन जाता है। अब अगला चलते हैं कि 1519 ईस्वी में पेशावर तक जीता और वापस आया। पेशावर यानी कि कुछ आगे तक जीता और फिर क्या किया, पुनः वापस चले आते हैं। तो देखिए इनका जो पहला आक्रमण होता है 1509 ईस्वी में सीमा क्षेत्र बाजौर और भेरा दोनों को जीत लेते हैं। 1519 ईस्वी में पेशावर तक जीत लेते हैं और फिर क्या करते हैं, वापस चले आते हैं। इनका अभी तो कोई इरादा नहीं है कि भारत पर क्या करना है, राज करना है। यानी कि इन्होंने जाते हैं, जीत करते हैं, वहाँ से कुछ धन दौलत इकट्ठा करते हैं, वापस और भारत में चले आते हैं। तो इनका एक प्रकार से क्या हुआ कि कह सकते हैं कि इनका इरादा जो है पूरे भारत पर आ, सत्ता स्थापित करने के लिए नहीं है, या फिर होगा भी तो इन्होंने पहले अभी चेक कर रहे हैं कि भारत पर, भारत के साइड में क्या है कि हम जा रहे हैं तो हमारी स्थिति कैसी बन रही है। तो इनके एक दो बार जब युद्ध करते हैं, युद्ध करने के बाद में भारत की ओर इनकी दया दृष्टि अधिक बढ़ने लगती है, यानी कि भारत को समझने लगते हैं कि भारत हमारा क्या है, कमज़ोर है, हम यहाँ पर सत्ता स्थापित कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या है कि 1520 ईस्वी में उसने बाजौर और भेरा से पंजाब के सिंहालकोट तक जीत लिया। यानी कि देखिए अब पंजाब जो बाजौर और भेरा है उसके साथ साथ अब वर्तमान में जो पाकिस्तान है, पाकिस्तान के अब देख सकते हैं पाकिस्तान के सिंहालकोट तक इन्होंने जीत हासिल की। अब देखिए पूरे एकदम भारत के बीचों बीच में आ रहे हैं, बट इन्होंने पहला कदम जो उठाया सीमा क्षेत्र बाजौर और भेरा पर उठाया, दूसरा पेशावर जीत लिया, फिर तीसरा क्या है बाजौर भेरा के साथ सिंघलकोट यानी कि जो पंजाब में पड़ता है उसको भी जीत लिया। अब देखिए यहाँ पर एक बात होती है कि इन्होंने पहले चेक कर रहा है, कदम कदम पर आगे आगे साइड बढ़ते जा रहे हैं। कौन? बाबर। और बाबर की तो आप उम्र जानते ही हैं, अब कितने वर्ष के हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 1520 ईस्वी में इन्होंने बाजौर और भेरा दोनों को जीत लिया, जो कि पंजाब के क्षेत्र में है सिंघलकोट। अब देखिए क्या है अगला कि 1524 ईस्वी में उसने लाहौर सहित पंजाब के अधिकांश भाग को कब्जा कर लेता है। लाहौर सहित पंजाब के अधिकांश भाग को कब्जा कर लेता है। यानी कि 1524 ईस्वी में क्या हुआ कि लाहौर सहित आ, लाहौर सहित पंजाब के अधिकांश भाग को इन्होंने क्या किया, कब्जा कर लिया। अब कब्जा करने के बाद में अब थोड़ी सी स्टोरी हम बता देते हैं कि जो पंजाब का नवाब होता है और जो इब्राहिम लोदी का चाचा होता है, उनका जो विचार होता है कि इब्राहिम लोदी को हटाने के लिए, तो उन्होंने बाबर को न्योता देते हैं, न्योता देकर बुलाते हैं कि आइए बाबर पर आक्रमण की, इब्राहिम लोदी पर आक्रमण कीजिए और इससे सत्ता को छीन लीजिए। तो वो जब उनके चाचा और बंगाल के नवाब जो थे उनका ये इरादा नहीं था कि बाबर आएगा, लड़ाइयाँ लेगा, युद्ध करेगा तो क्या करेगा, यहाँ पर सत्ता स्थापित कर सकता है। तो उनका ये इरादा नहीं था, इस इरादे से नहीं बुलाए, बस इस इरादे से बुलाए कि इब्राहिम लोदी को आएगा, हरा करके धन दौलत जो कुछ होगा उसको लेकर जाएगा और सत्ता हम संभालेंगे। तो इसी के संबंध में उन्होंने आ, क्या किया कि बाबर को न्योता दिया। बट उसके पहले आप देख सकते हैं बाबर के समय भारत का राजनीतिक स्थिति। अब राजनीतिक स्थिति में क्या करते हैं कि पानीपत का प्रथम युद्ध के समय राजनीतिक स्थिति क्या है, तो पहले हम जान लेते हैं पानीपत के युद्ध क्यों होगा। क्योंकि हम आपको बता चुके हैं कि जो इब्राहिम लोदी था, दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक था, उसको क्या हुआ था कि वो उसके जो दास थे या फिर बहुत लोग क्या करते थे, उसको नापसंद करते थे। तो उसको हटाने के लिए क्या किया जाता था कि बाबर को न्योता दिया गया और बाबर अच्छा समय समझ करके कि हमारा जो हम चलेंगे, यदि बाबर पर आक्रमण, इब्राहिम लोदी पर आक्रमण करेंगे तो हमारा साथ और दो लोग देने के लिए तैयार हैं। तो बस इसी के संबंध में प्रथम विश्व युद्ध, पानीपत के प्रथम युद्ध के संबंध में आता है। और पानीपत का प्रथम युद्ध कब होता है, 21 अप्रैल 1526 ईस्वी में होता है। अब देखिए, बाबर ने दिल्ली शासक इब्राहिम लोदी को पराजित किया और पराजित करने के बाद में इन्होंने mughal vansh की स्थापना की। अब यहाँ से आप याद कर सकते हैं। देखिए क्या है, प्रथम बार तोपखाने का प्रयोग, यानी कि बाबर जो है, बाबर के युद्ध में और पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर की सेना मात्र महज बारह बारह हजार थे और इब्राहिम लोदी की सेना कितनी थी, तो इब्राहिम लोदी की सेना एक लाख थी, यानी कि एक लाख पर बारह हजार भारी पड़ने वाला है। तो अब बाबर क्या करेगा, कुछ अच्छी तरह से तकनीकी लगाएगा, कुछ अच्छे सामग्रियों का, बंदूकों का, तोपखाने का, बारूदों का प्रयोग करेगा। तो वहीं हम लोग देखेंगे कि ये किस प्रकार से युद्ध में अपना रोल निभाता है। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या चलते हैं कि तुगलम, तुगलमा नीति का प्रयोग करता है। तुगलमा नीति का प्रयोग मतलब कि ये तोप सजाने में उस्मानी नीति का प्रयोग। तो एक तुगलमा नीति होती है जिसके तहत इन्होंने अपनी युद्ध किया और जो तोप है वो सजाने के लिए उस्मान विधि का प्रयोग किया। उस्मान विधि क्या है कि तोप सजाने के लिए कि किस प्रकार से तोप सजाया जाए कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग को घायल करे या ज़्यादा से ज़्यादा लोग को मारे। तो वही बात है कि इन्होंने तुगलमा नीति और तोप सजाने के लिए उस्मान नीति का प्रयोग किया और प्रथम बार तोपखाने का प्रयोग माना जाता है। हालांकि प्रथम बार तोपखाने का प्रयोग तो इनके शासनकाल से पहले ही उसमें विजयनगर साम्राज्य और बहमनी साम्राज्य में ही हम पढ़ चुके हैं कि तोपखाने का वहाँ पे सबसे पहले बारूद का प्रयोग हुआ था। बट यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर प्रथम बार तोपखाने का प्रयोग किया गया है। अब देखिए क्या है, युद्ध के बाद उदारता के कारण, देखिए थोड़ा सा यहाँ पर से बात करते हैं कि इन्होंने क्या किया, तो इन्होंने अपनी जो लड़ाइयाँ लेते समय इन्होंने तुगलमा नीति का और उस्मान विधि का प्रयोग किया और तोप से इन्होंने क्या किया, लड़ाइयाँ की। और लड़ाइयाँ लेने के बाद में पूरे राज्य में, पूरे दिल्ली सल्तनत में एक अविश्वास प्रस्ताव हो जाता है, जिसके तहत चूँकि एक लाख इब्राहिम लोदी के सेना थी, तो एक लाख इब्राहिम लोदी की सेना को इन्होंने परास्त किया, उनको मार दिया। तो क्या हुआ, पूरे दिल्ली सल्तनत में भगदड़ मच चुकी थी और उसी भगदड़ के संबंध में कोई विधवा हो चुका था, तो कोई अपने पति को खो चुका था, तो कोई अपने बेटे को खो चुका था। इसके संबंध में वहाँ पर अंधविश्वास बहुत अधिक फैलने वाला था। तो इन्होंने क्या किया कि कुछ पैसे को बंटवाए, वो यानी कि पूरे दिल्ली सल्तनत में कुछ पैसे बंटवाए, कुछ भोजन अनाज, इस प्रकार से सहायता दिए। और उसी सहायता की वजह से इनको क्या किया गया कि युद्ध के बाद उदारता के कारण इनको कलंदर कहा गया, यानी कि वही जो दान दिए, दान या उदारता के द्वारा इनको क्या किया गया, कलंदर की उपाधि दी गई। तो पानीपत के प्रथम युद्ध के बारे में बस इतना ही। अब चलते हैं आगे। आगे इनका एक युद्ध होता है। अब डेट से तो आप परिचित ही होंगे, पानी पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 और खानवा का प्रथम युद्ध 1527 ईस्वी में होता है। और यहाँ पर जो होता है, बाबर ने राजपूत राजा राणा सांगा, अब राणा सांगा का नाम सुने होंगे, राणा सांगा के ही पुत्र कौन थे, भोजराज। और भोजराज की पत्नी कौन थी, मीराबाई। कौन, भोजराज की ही पत्नी मीराबाई। तो इन इसी युद्ध में क्या होता है, भोजराज की मृत्यु हो जाती है, जिससे कि मीरा मीराबाई विधवा हो जाती हैं। और विधवा होने के बाद में श्री कृष्ण की श्री कृष्ण की क्या कहती हैं, अपने श्री कृष्ण को अपना पति मानकर उनकी भजन भक्ति में लीन हो जाती हैं। तो यहाँ पे यहाँ पर देख सकते हैं कि बाबर ने राजपूत राजा, अब राजपूत राणा राजा राणा सांगा से क्यों युद्ध किया, क्योंकि इन्होंने आ, उस समय पूरे राजपूत काल में एक सबसे प्रतापी राजा कौन थे, राणा सांगा। कहा जाता है कि इनके शरीर पर चौरासी घावों के निशान थे। तो इन्होंने आ, अरे यार लाइट कट गई, चलो अच्छा मिलते हैं कुछ रेस्ट के बाद। तो चलिए फिर से आ गया हूँ। तो हमारी बात कहाँ पे थी कहानी, तो हमारी कहानी यहाँ पे थी कि जो राणा सांगा था उसके शरीर पर चौंसठ घावों के निशान थे। और उन्होंने क्या किया था, यहाँ पर देख सकते हैं कि उन्होंने बाबर के साथ युद्ध लिए और बाबर के साथ युद्ध लेने के पश्चात में बाबर ने जिहाद का नारा घोषित किया। अब देखिए बात आती है कि राणा सांगा से युद्ध क्यों लिया, राणा सांगा मतलब कि राणा सांगा ने युद्ध उनसे क्यों लिया बाबर से। तो बाबर से युद्ध लेने का मेन कारण यह था कि जो राणा सांगा सोच, सोचता था कि ये बाबर आया है, इब्राहिम लोदी को हराएगा और धन लूटेगा और लेकर चला जाएगा, बट ऐसा हुआ नहीं। राणा बाबर आता है और अपना प्रभुसत्ता यहाँ पर स्थापित कर देता है, जिससे कि राणा सांगा नाराज होकर इनसे युद्ध लेना प्रारंभ कर देते हैं। तो यही इनकी थी कहानी। अब यहाँ पे एक पॉइंट है कि युद्ध के बाद गाजी की उपाधि धारण की। कौन? राणा इन्होंने, बाबर ने। युद्ध के बाद बाबर ने राणा गाजी की उपाधि धारण की। अब आते हैं चंदेरी का युद्ध। चंदेरी का युद्ध 1528 ईस्वी में बाबर और मेदनी राय के बीच में लड़ा गया। आप देख सकते हैं चंदेरी का युद्ध बेसिकली एक चंदेरी नामक स्थान है। चंदेरी कोई यानी कि किसी के नाम से नहीं है, बट एक स्थान है जहाँ जिसका नाम है चंदेरी, जो कि मालवा के पठार में पड़ता है, बुंदेलखंड में। तो मालवा एवं बुंदेलखंड की, की सीमा सीमा पर स्थित एक महत्वपूर्ण व्यापारिक एवं राजनीतिक स्थल था। तो बस इससे इतना है। अब आगे चलते हैं। आगे क्या है, युद्ध के युद्ध में बाबर ने राजपूत सरदार राणा सांगा के, राणा सांगा का क्या था, मेदनी राय उसका सरदार था, यानी कि सबसे विश्वासी सरदार कौन था, तो मेदनी राय था। किसका, राणा सांगा का। तो राणा सांगा ने, राणा सांगा की अब तो मृत्यु हो चुकी है, क्योंकि मतलब पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में जो अट्ठाईस ईस्वी में क्या होता है, नहीं सॉरी सत्ताईस ईस्वी में खानवा का युद्ध होता है, इसमें वो पराजित हो जाता है। तो पराजित होने के बाद में पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में उसका उत्तराधिकारी कौन होता है, आ, उसका सबसे विश्वासी सरदार जिसका नाम है मेदनी राय। तो मेदनी के राय के साथ अठारह सौ पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में, सॉरी पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में क्या करता है, युद्ध करता है। और युद्ध करने के बाद में बाबर मेदनी मेदनी राय को पराजित करता है। और पराजित करता ही नहीं है बल्कि उसकी दो पुत्रियां होती हैं, उन पुत्रियों को अपहरण अपहरण करके अपने दो पुत्र जिसका नाम है हुमायूं एंड कामरान, हुमायूं और कामरान को भेंट देता है, यानी कि गिफ्ट देता है। तो इससे इसको याद रखिएगा। अब चलते हैं थोड़ा सा आगे। इस युद्ध में उसने जिहाद का नारा दिया था। जिहाद का नारा क्यों दिया था? जिहाद यानी कि कह सकते हैं एक प्रकार का अपने धर्म के प्रति लड़ने का नारा होता है। यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ना कि जो खानवा का युद्ध हुआ था, खानवा के युद्ध में राजपूत राजा जो राणा सांगा हैं, ये बहुत ही प्रतापी राजा हैं, लेकिन फिर भी इनके आगे इनको झुकना पड़ा। क्यों झुकना पड़ा? क्योंकि बाबर जो था अपने आ, सा, अपने सैनिकों को उत्प्रेरित करता था, मोटिवेशन देता था और कहता था कि हमारा ये युद्ध नहीं है, हमारा ये धर्म के प्रति युद्ध है। यानी कि जिहाद का नारा किस लिए दिया कि धर्म के प्रति युद्ध है। धर्म के प्रति युद्ध होगा तो वो जिससे जो सैनिक थे वो अपने निर्भर यानी कि मरने कटने के लिए डरते नहीं थे। तो इसी का कारण था कि इन्होंने ये भी युद्ध जीत गया और उसी युद्ध में इसने फिर भी जो अगला कौन सा होता है, चंदेरी का युद्ध। तो चंदेरी का युद्ध में भी वो जिहाद का नारा दिया। जिहाद का नारा इसलिए दिया क्योंकि कहता था कि हमारे धर्म के प्रति ये हमारा जीत होगी। तो वहीं पे आप देख सकते हैं राजपूत राजा यहाँ पर दिख नहीं रहा होगा तो इसे देख लेंगे। तो राजपूत राजा राणा सांगा के सबसे विश्वासी जो सरदार था उसका उत्तराधिकारी था मेदिनी राय, उसके प्रति युद्ध लड़ा गया। क्योंकि मैं उसका राणा सांगा का तो पुत्र भी मर गया पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में, और पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में क्या हुआ कि इसके साथ युद्ध हुआ। अब देखिए घाघरा का युद्ध चलते हैं, घग्गर या घाघरा का युद्ध। इसका युद्ध पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में होता है और पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में किसके साथ होता है, तो बाबर के साथ होता है और महमूद लोदी के साथ होता है। अब महमूद लोदी कौन है, तो महमूद लोदी वही है जो पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में पानीपत के युद्ध में कौन मारा गया था, तो इब्राहिम लोदी, उसी का भाई है, उसी का भाई है महमूद लोदी। तो कहा जाता है महमूद लोदी अफगानी शासक था, अफगान यानी कि लोदी वंश भी अफगान से ही था इब्राहिम लोदी, और महमूद लोदी भी अफगानी था। तो महमूद लोदी को पराजित करता है कौन, बाबर ने। यानी कि बाबर ने पंद्रह सौ छब्बीस में पानीपत, सत्ताईस में खानवा, सॉरी सत्ताईस में, हाँ सत्ताईस में खानवा, अट्ठाईस में चंदेरी का युद्ध और उनतीस में घग्गर का युद्ध यानी घाघरा का युद्ध। ये चारों युद्ध बैक टू बैक यानी कि एक सीरियल बाई से जीत जाता है। अब देखते हैं क्या है, बाबर का अंतिम युद्ध होता था, यानी कि जो घाघरा का युद्ध है, घाघरा का युद्ध सबसे अंतिम युद्ध है किसका, बाबर का। तो बाबर का सबसे अंतिम युद्ध कौन सा है, घाघरा का युद्ध। अब देखिए छब्बीस दिसंबर पंद्रह सौ तीस ईस्वी को बाबर की मृत्यु हो जाती है। बाबर की मृत्यु कब होती है, तो पच्चीस छब्बीस दिसंबर पंद्रह सौ तीस ईस्वी को, तीस ईस्वी को क्या हो जाती है, इनकी मृत्यु। यानी कि इन्होंने अपने जीवन काल में केवल संघर्ष ही संघर्ष किया। जब इनके मतलब कि राज करने का समय आया तो इनकी मृत्यु हो जाती है। तो इनकी मृत्यु आप याद कीजिएगा डेट से कि इसको कुछ लोग ट्रिक से भी याद करते हैं, तो ट्रिक बहुत इम्पोर्टेंस नहीं दिखता है क्योंकि जब एक बार जब बेसिक से पढ़ेंगे ना तो ट्रिक कोई काम नहीं करता। बट आप देख सकते हैं कि जैसे कहा जाता है बाबा आ, कैसा पानी खाना चपाती में घी, यानी कि पानी से क्या हो जाएगा पानीपत, खाना से क्या हो जाएगा खानवा का युद्ध, और चपाती से क्या हो जाएगा चंदेरी का युद्ध, और घी से क्या हो जाएगा घाघरा का युद्ध। तो इस प्रकार से आप याद कीजिएगा, डेट में तो कोई दिक्कत ही नहीं है। छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस और उनतीस और अंतिम में तीस में क्या हो जाती है, इनकी मृत्यु हो जाती है। अब देखिए मृत्यु के बाद में उनके शव को लेकर कुछ विश्वास प्रस्ताव किए जाते हैं कि शव को, इनका शव किस प्रकार से जलाया बहाया गया यानी दफनाया गया। तो इनकी शव जो होती है सर्वप्रथम क्या होता है कि इनकी शव को जो पहले आप देख सकते हैं शव को आगरा के आराम बाग में इनको दफनाया गया। इनकी शव को लेकर मरने के बाद में आगरा के आराम बाग में दफनाया गया। अब आगरा के आराम बाग में दफ-, दफनाने के बाद में होता क्या है कि इन्होंने अपनी एक कृति लिखी थी तुजुक ए बाबरी, जिसे बाबरनामा कहा जाता है। तो तुजुक ए बाबरी में क्या लिखा था कि हमारी जब मृत्यु होगी ना तो हमें लाहौर में दफनाया जाना चाहिए। तो अब लाहौर में दफनाने के लिए, सॉरी काबुल में दफनाना चाहिए। तो काबुल में दफनाने के लिए फिर उनके मिट्टी को, उनके शव को उखाड़ा गया और फिर ले जा कर के काबुल में इनको दफनाया गया। तो इनकी से बस इतना है कि इनके मृत्यु होने के बाद में आगरा के आराम बाग में दफनाया गया। बट इन्होंने अपनी एक कृति लिखी थी जिसका नाम है तुजुक ए बाबरी, जिसे बाबरनामा कहा जाता है। तो इन्होंने उसमें लिखा था कि हमारी मृत्यु होने के बाद में हमें, हमें काबुल में दफनाना, दफनाया जाना चाहिए। तो फिर इनकी लाश को उठाया गया और उसको काबुल में दफनाया गया। अब फिर देख सकते हैं इनकी रचना कौन-कौन सी थी। तो इनकी रचना, बाबर की रचना क्या थी, तुजुक ए बाबरी, जिसे बाबरनामा कहा जाता है। तुजुक ए बाबरी जिसे बाबरनामा कहा जाता है, ये इनकी फर्स्ट कृति थी। और फिर क्या है, रिसाल ए उजस, क्या है, रिसाल ए उजस, जो कि खत ए बाबरी के नाम से जाना जाता है। बेसिकली खत ए बाबरी के नाम से ही जाना जाता है और इसे बाबरनामा के ही नाम से जाना जाता है। और इसी बाबरनामा में आप जानते होंगे कौन, कि जो विजयनगर साम्राज्य में, विजयनगर साम्राज्य में जो देवराय सेकंड था, सॉरी देवराय प्रथम था, उसके विषय में इन्होंने ही वर्णन किया था इसी बाबरनामा में। और फिर क्या देखें, मुबैयान नामक पद्य शैली की भी शुरुआत की थी। मुबैयान नामक पद्य शैली की शुरुआत कौन किए थे, बाबर ने ही किया था। अब एक अंतिम है, शाहरुख नामक सिक्का चलवाया था, बाबर ने ही सिक्का चलवाया था, यानी कि इन्होंने अपने जीवन काल में शाहरुख नामक सिक्का भी चलवाया था। दोस्तों आज का हमारा ये वीडियो था, पूरी और सीरीज आपको कैसा लगा, उम्मीद करूंगा कि अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसे ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिएगा और उम्मीद है हमें कि आपको अच्छा लगा होगा। तो आप medieval history का ये वीडियो कंप्लीट देख रहे हैं। यदि आप आधुनिक भारत के इतिहास के विषय में आप देखेंगे तो हमारा एक चैनल है, अलग चैनल है, उस पर आधुनिक भारत का इतिहास मिल जाएगा, जिसका कि वीडियो का चैनल का लिंक या वीडियो का लिंक इस चैनल के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप जाकर यहाँ पर से ले लीजिएगा। तो दोस्तों मैं आपसे विदा चाहता हूँ, अपनी वाणी को यहीं पे विराम देना चाहता हूँ और आप लोग यहाँ से विस्तृत जानकारी के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा। Thank you, धन्यवाद, all the best, thank you.